जय हिंद दोस्तों, SSC constable GD physical और Result को लेकर एक नई अपडेट है। देखिए दोस्तों, अब SSC Constable GD का जो फिजिकल है वह जुलाई मंथ में होगा और इसके अलावा दोस्तों जो Result है वह इस मंथ में ना आकर जून मंथ में आने वाला है। और इसके पीछे कारण क्या है, चलिए आज के इस वीडियो में जानते हैं। और यहाँ पे एक नई नोटिस आपका आईटीबीपी के तरफ से, आप सभी को पता है कि SSC Constable GD के फिजिकल का जो नोडल एजेंसी है उसे आईटीबीपी को इस बार आपका बनाया गया है। और आईटीबीपी के तरफ से टेंडर को लेकर फिर से एक नई नोटिस यहाँ पे जारी किया गया है। देखिए दोस्तों, वैकेंसी के Result और फिजिकल में जो है अब दोस्तों काफ़ी ज़्यादा डिले आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे नोटिस आप सभी देख लीजिए। आप सभी को पता है कि आईटीबीपी इस बार आपका नोडल एजेंसी बनाया गया है। और दोस्तों यहाँ पे जो फिजिकल के लिए टेंडर आपका जारी किया गया था, आप सभी को पता है कि इस बार जो फिजिकल है R F I D based आपका होने वाला है, जिसमें आपके पैर में चिप लगाया जाएगा रनिंग के दौरान। और इसको लेकर जो टेंडर आपका जारी किया गया था वो दोस्तों टेंडर का जो डेट है उसे अब फिर से एक बढ़ाकर 11 जून 2024 कर दिया गया है। देखिए दोस्तों, पहले ये टेंडर का डेट का जो फाइनल था वह तेरह पाँच दो हज़ार चौबीस था, फिर बढ़ाकर इसे दोस्तों आपका इक्कीस पाँच दो हज़ार चौबीस किया गया और अब दोस्तों फिर से यहाँ पे बढ़ाकर इसे ग्यारह जून 2024 कर दिया गया है। यानी कि जो फिजिकल कंडक्ट आपका होने वाला है उसके अंतर्गत जो भी इक्विपमेंट आपका यूज होगा, क्योंकि R F I D based आपका फिजिकल होने वाला है, इसके लिए जो भी सामग्री है उसके लिए जो एजेंसी को यहाँ पे हायर किया जाने वाला है उसे दोस्तों अभी तक फाइनल नहीं किया गया है। और इसमें जो टेंडर का डेट है आप सभी देखेंगे बढ़ाकर आपका पहले बीस पाँच दो हज़ार चौबीस था और इक्कीस को फाइनल होने वाला था, लेकिन दोस्तों अब इसे बढ़ाकर दस छः दो हज़ार चौबीस कर दिया गया है और टेंडर का जो ओपनिंग डेट है उसे ग्यारह छः दो हज़ार चौबीस किया गया है। यानी कि दोस्तों अभी तक ये टेंडर ही फाइनल नहीं हुआ है। पहले था कि इक्कीस तक ये फाइनल हो जाता, लेकिन दोस्तों अब यहाँ पे फिर से डेट को जो है आगे बढ़ा दिया गया है। तो इसी से आप सभी समझ सकते हैं कि अभी फिजिकल कंडक्ट कराने को लेकर यहाँ पे कोई भी कंफर्म शेड्यूल या जो टेंडर है उसे अभी तक जो है क्लियर नहीं किया गया है। तो ये ग्यारह छः दो हज़ार चौबीस को अब आपका क्लियर होगा। तो आप समझ सकते हैं कि दोस्तों अब आपका फिजिकल जो टेस्ट है ये तो जुलाई मंथ में ही होगा, यानी कि जून मंथ में होने की अब कोई भी संभावना आपका नहीं है, ये तो कन्फर्म है। अब आपका फिजिकल जुलाई में ही होने वाला है, जून मंथ में फिजिकल कंडक्ट नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे तीसरी बार इस टेंडर की जो डेट है उसे बढ़ाया गया है। और दोस्तों Result की बात करें तो देखिए दोस्तों SSC Constable GD का जो Result है वो अब दोस्तों आपका जून मंथ में ही आने की पूरी उम्मीद है। इस मंथ में आपका Result आने की कोई भी संभावना नहीं रहने वाला है। लगातार इस वैकेंसी के जो फिजिकल है उसे डिले यहाँ पे किया जा रहा है। अभी तक टेंडर ही आपका फिजिकल को लेकर क्लियर नहीं किया गया है आईटीबीपी के तरफ से, तो फिर दोस्तों आपका Result कैसे जारी होगा? क्योंकि सबसे पहले तो आपका इसका जो फिजिकल का शेड्यूल है, टेंडर है, ये फाइनल होगा तभी जाकर Result जारी होता है। तो दोस्तों अभी आपको समय लगेगा। फिर से एक नई नोटिस यहाँ पे देखेंगे, 20/5/2024 आज के डेट में ये नोटिस आया है। तो दोस्तों आप यहाँ पे डेट भी देख सकते हैं, आईटीबीपी के ऑफिशियली साइट पे ये नोटिस आपका जारी किए गए हैं, आप वहाँ पे जाकर चेक भी कर सकते हैं। तो दोस्तों 11/6/2024 को ये टेंडर अब आपका फाइनल होने वाला है। कौन से एजेंसी को हायर किया जाएगा ये 11/6/2024 को क्लियर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों इसका शेड्यूल आएगा और देन उसके बाद दोस्तों आपका फिजिकल शुरू होगा। तो आप इसी से समझ सकते हैं कि अब दोस्तों जुलाई मंथ में ही आपका फिजिकल होगा, जून में होने की कोई भी उम्मीद नहीं है। और जून में आप सभी को पता है कि सीआरपीएफ का दोस्तों physical test, medical test, document verification, trade test, ये सभी सीआरपीएफ का होने वाला है। तो वैसे भी पहले से लग रहा था कि शायद नहीं ही होगा और सेम वैसा ही हुआ है आपका दोस्तों। अब जून मंथ में होने की संभावना बिल्कुल ना के बराबर है। और Result दोस्तों इस मंथ में नहीं आएगा, जून मंथ में ही आपका Result आएगा। 4 जून के बाद ही दोस्तों Result आने की उम्मीद आपका रहेगा, क्योंकि एसएससी के तरफ से अभी जितने भी वैकेंसी थे, जैसे कि एमटीएस का वैकेंसी था, उसे भी इलेक्शन के बाद जारी किया जाएगा। तो इसी से आप समझ सकते हैं दोस्तों। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब आप सभी पीटी पीएसटी की अपनी तैयारी करते रहिए, जब भी कोई अपडेट आएगा आपको बताएंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।